Hi learners, hope you guys are doing good. आपने इसका पार्ट वन जरूर से देखा होगा, अब हम स्टार्ट कर रहे हैं इसका पार्ट टू। आज मैं आपको बताने वाला हूँ फेयोल के हमने ऑलरेडी गाइस, अ, कुछ प्रिंसिपल डिस्कस किया इसके पार्ट वन में, जो डिवीजन ऑफ वर्क है, फिर authority and responsibility, discipline, unity of command, unity of direction and subordination. आज हम शुरू करने वाले हैं पार्ट टू में बचे हुए बाकी प्रिंसिपल, और उसमें से गाइस सबसे पहला प्रिंसिपल जो हमें आज पढ़ना है उसका नाम है रेम्यूनरेशन ऑफ एम्प्लॉय। गाइस जब भी एक ऑर्गेनाइजेशन में एम्प्लॉयज काम कर रहे होते हैं, क्या गाइस, जब भी एक ऑर्गेनाइजेशन में एम्प्लॉयज काम कर रहे होते हैं, वो जो भी सैलरी है वो सैलरी दोनों के लिए सही होनी चाहिए, सैलरी जस्टिफाई होनी चाहिए। गाइस सैलरी जस्टिफाइबल का कुछ मतलब, कुछ बेसिक मतलब मैं आपको बता दूं तो गाइस आज मैं, आज जो हमारे इंडियन, अ, वेजेस, वेज एक्ट है कि भाई मिनिमम इतना वेज मिलना चाहिए दिन का, या मिनिमम इतनी सैलरी मिलनी चाहिए, वो तो होनी चाहिए। और जितना उस बंदे की जो वो मार्केट स्टैंडर्ड्स है ना, कि जैसे एक सीए को, फर्स्ट अटेम्प्ट सीए को आपके शहर में कितना मिलता है उतना आपको मिलना चाहिए, या आपको इतना पैसा नहीं दे देना है कि सपोज कंपनी का ओनर दस लाख रुपए कमा रहा है बट कंपनी का एम्प्लॉय बीस लाख रुपए कमा रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये जस्टिफाइबल होना चाहिए। कहता है एक लाइफ में सबसे बड़ा उसूल होता है कि जब भी हम पैसों की बात कर रहे हैं, सैलरी की बात कर रहे हैं, सैलरी ऐसी होनी चाहिए कि सैलरी देने वाले को भी दिक्कत ना हो और ना ही सैलरी, सैलरी लेने वाले को। दोनों के बीच में कॉन्ग्निगल एक बहुत ही प्यारा सा एटमॉस्फेयर होना चाहिए। ये वर्कर्स और मैनेजर दोनों एक दूसरे की वैल्यू करनी चाहिए, उनको समझना चाहिए कि भाई ये सैलरी जस्टिफाइबल होनी चाहिए, the salary should be justifiable. अब जैसे फॉर एग्जांपल सैलरी में एक बहुत बड़ा सा क्वेश्चन आता है, जैसे एक केस स्टडी बहुत फेमस है कि हमारी कंपनी में हमने अपने वर्कर्स को बोल दिया तुम ओवर टाइम करो, हम तुमको सैलरी देंगे, बट ये हमारे कंपनी में सिर्फ हमने वर्कर्स के लिए रखा। अब जो एचआर वाले हैं जो दिन रात बैठ के मेहनत कर रहे हैं उनको नहीं बोले तुम्हारा किस बात का, नहीं भाई सबके लिए बनता है, क्योंकि एक कंपनी से प्रोडक्शन परचेज सेल्स वाले नहीं चला रहे, वो सैलरी सबको बनती है। अगर आप दिवाली की मिठाई बांट रहे हो तो सब में बांटो। आपका रेम्यूनरेशन पॉलिसी, अगर कंपनी के रेम्यूनरेशन पॉलिसी की बात हो रही है ना, तो दैट्स द रेम्यूनरेशन कि भाई हम हमारे वर्कर्स को एक जैसा रेम्यूनरेट करेंगे, हमें हमारे वर्कर्स को एक जैसा रेम्यूनरेट करना है, रेम्यूनरेशन सही होना चाहिए, उसको हम जस्टिफाई करना चाहिए, that's a remuneration of employ. जो भी हम एम्प्लॉयज को पगार दे रहे हैं या जो भी हम सैलरी देने का सोच रहे हैं, इट शुड बी गुड। वो एम्प्लॉय को भी खुशी होनी चाहिए और मैनेजर को भी खुशी होनी चाहिए देने में। जब दोनों को सैलरी से दोनों सेटिस्फाइड है, एम्प्लॉय हो गया मैनेजर हो गया, तो हमारे ऑर्गेनाइजेशन में एक बहुत ही प्यारा सा माहौल रहता है, और जब बहुत ही प्यारा सा माहौल रहता है तो ऑर्गेनाइजेशन बहुत अच्छे से काम करती है। तो that's the principle of remuneration of employ. Next principle है हमारा सेंट्रलाइजेशन एंड डिसेंट्रलाइजेशन। जब भी डिसीजन मेकिंग पावर सिर्फ और सिर्फ घर पे जैसे जिंदगी में वाइफ के पास पर डिसीजन मेकिंग पावर हो, जब डिसीजन मेकिंग पावर सिर्फ और सिर्फ एक ही पर्सन के पास होता है, उससे हम क्या बोलते हैं? उससे हम बोलते हैं सेंट्रलाइजेशन। बट जब ये ही डिसीजन मेकिंग पावर हम अलग-अलग, जैसे अब हमारे देश में कुछ भी गड़बड़ होगी तो मैं सीधा मोदी जी को फोन नहीं करूँ, मोदी जी मेरे घर के बाहर खड्डा है, बोले मित्रों तुम कौन हो? हर एक को नहीं जान सकते। डेढ़ सौ करोड़ की आबादी के एक एक के प्रॉब्लम सॉल्व करने निकल गए तो कुछ तो सालों डेढ़ सौ साल निकल जाएंगे एक एक को कष्ट, एक एक क्या पहुंचते पहुंचते। इसलिए यहाँ पे डिसीजन मेकिंग पावर अलग अलग लेवल पे बांटा हुआ है ना, सेंट्रल स्टेट और लोकल, या सेंट्रल स्टेट या जो एसएमसी अथॉरिटी, म्युनिसिपैलिटी अथॉरिटीज है। वैसे ही हाँ, एक अगर ऑर्गेनाइजेशन रिलायंस इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, अगर मुकेश अंबानी कंपनी के छोटे-छोटे हर एक छोटे फैसले लेने लग गए तो क्या कंपनी चल जाएगी? नहीं, कतई नहीं। उनको ये डिसीजन मेकिंग पावर अलग-अलग लेवल पे डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा कि नहीं, उनको डिस्पर्स करने की जरूरत है कि नहीं। तो that is called as decentralisation. We need to distribute the decision making power. हमें हर एक लेवल पे ये डिसीजन मेकिंग पावर डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा। जब गाइस हम ये हर एक लेवल पे डिसीजन मेकिंग पावर डिस्ट्रीब्यूट करने की बात कर रहे हैं तो that is called as decentralise. और गाइस जब यही डिसीजन मेकिंग पावर सिर्फ और सिर्फ टॉप लेवल के पास है, किसके पास है? जब गाइस यही डिसीजन मेकिंग पावर सिर्फ और सिर्फ टॉप लेवल के पास है, एक ही बंदे के पास है, तो that is called as centralisation. इसमें फेयोल जी ने एक और बात बोली कि कंपनी पूरा का पूरा डिसेंट्रलाइज भी नहीं हो सकता, पूरा का पूरा सेंट्रलाइज भी मत रखो। अगर एक बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है जो क्रूशियल है कि कंपनी का प्रॉफिट कितना होना चाहिए, कंपनी के राज क्या होने चाहिए, सीक्रेट्स ऑफ द प्रोडक्ट क्या है, सीक्रेट ऑफ रेसिपी क्या है, कुछ इंपॉर्टेंट चीजें आप सेंट्रलाइज रखो चलेगा, और जो नॉन कोर है, नॉन इंपॉर्टेंट चीजें हैं उसको हम डिस्पर्स कर सकते हैं। जब यही डिसीजन मेकिंग पावर मैं अलग-अलग लेवल पे बांट देता हूं, क्या गाइस, जब यही डिसीजन मेकिंग पावर मैं अलग-अलग लेवल पे बांट देता हूं तो मैं कहीं ना कहीं बात कर रहा हूं डिसेंट्रलाइजेशन की। और जब यही डिसीजन मेकिंग पावर मैं सिर्फ और सिर्फ एक ही इंसान के पास रखता हूं तो that is called as centralisation. तो henry fayol जी ने बोला कि आज henry fayol चचा ने बोला कि दोनों चीज रखो भैया, कुछ चीजें सेंट्रलाइज कर दो, कुछ चीजें डिसेंट्रलाइज कर दो। क्लियर? तो ये था सेंट्रलाइजेशन, डिपेंड करता है ऑर्गेनाइजेशन टू ऑर्गेनाइजेशन कितना है। नेक्स्ट प्रिंसिपल है हमारा प्रिंसिपल ऑफ स्केलर चेन। ये प्रिंसिपल ये बताता है कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन में कम्युनिकेशन किस तरीके से होगा। मैं आपको फटाक से स्क्रीन पे बता देता हूं। ये दो चीजें बताता है। सपोज ये है हमारे ए, ये है हमारे बी, ये है हमारे सी, ये है हमारे डी, ये है हमारे ई, ये है हमारे एफ, ये है हमारे जी। ये है सपोज प्रोडक्शन वाले सारे लेवल और ये है हमारे परचेस वाले सब।
अब इसमें इनने क्लियर कट बोल दिया है कि ये बताता है कि किस तरीके से कम्युनिकेशन होगा, डी से सी, सी से बी, बी से ए। ये बताता है किस तरीके से हमारी ऑर्गेनाइजेशन में कम्युनिकेशन होगा। That's the flow of communication, ये तो सबको पता है। ये एक और चीज बताता है the flow of authority. Guys आज आप अपने ऊपर वाले को बोल सकते हो, बी वाले को नहीं, क्योंकि आपके पास वो अथॉरिटी नहीं है। इसका मतलब ये ऐसा बताता है डी से ज्यादा अथॉरिटी है सी के पास, सी से ज्यादा अथॉरिटी है बी के पास, और बी से ज्यादा अथॉरिटी है ए के पास। जैसे जैसे मैं एक ऑर्गेनाइजेशन में ऊपर जाता रहता हूं या जैसे जैसे मैं ऑर्गेनाइजेशन में आगे बढ़ता रहता हूं, ये लेवल ऑफ अथॉरिटी इंक्रीज होती है। एक वर्कर से ज्यादा अथॉरिटी होती है ऑपरेशनल लेवल के पास, ऑपरेशनल लेवल से ज्यादा अथॉरिटी होती है मिडल लेवल के पास, और मिडल लेवल से ज्यादा अथॉरिटी होती है टॉप लेवल के पास। मतलब जैसे जैसे आप ऑर्गेनाइजेशन में ऊपर बढ़ोगे आपको कम्युनिकेशन और अथॉरिटी दोनों पता चलती है। अब गाइस एक बहुत ही बड़ा क्वेश्चन हर बार बच्चे मेरे सामने लेकर आते हैं, सर ये गैंग प्लैंक क्या है? अब गैंग प्लैंक में कई बार टीचरों ने बोला होगा कि सर दोनों एम्प्लॉय सेम लेवल पे होने चाहिए। नहीं, मैं ऐसा मैं समझता हूं कि मेरे हिसाब से गैंग प्लैंक का मतलब होता है कि कोई भी एम्प्लॉय किसी से भी बात कर रहा है। यार अब डी सीधा जाके ए से बात कर रहा है, उसको ऐसा लग रहा है कि एम्प्लॉय बी और एम्प्लॉय सी मिलके कुछ गड़बड़ कर रहे हैं प्रोडक्शन में, वो हजार यूनिट बना रहे, दिखा आठ सौ रहे, दो सौ ब्लैक मार्केट में बेच रहे। अब वो क्या जी ई एफ को बता के क्या कर लेगा? अगर वो जी को बता के क्या कर लेगा, जी बोलेगा मैं क्या करूं भाई, मैं तो परचेस वाला हूं, मेरे को तो कोई लेना देना नहीं। तो इमरजेंसी सिचुएशन में कोई भी एम्प्लॉय किसी से भी बात कर सकता है, बट एक चीज याद रखना, वो सिचुएशन कैसी होनी चाहिए, वो सिचुएशन गाइस अटमोस्ट इमरजेंसी वाली होनी चाहिए। अगर इमरजेंसी सिचुएशन में एक वर्कर दूसरे वर्कर से बात कर रहा है तो उससे हम क्या बोलते हैं, उस चीज को हम कहीं ना कहीं बोलते हैं गाइस गैंग प्लैंक। बट एक चीज याद रखना, यहाँ पे हमारी ये सिचुएशन कैसी होनी चाहिए, हमारी सिचुएशन कहीं ना कहीं होनी चाहिए बिल्कुल इमरजेंसी वाली, ठीक है। तो gang plank is all about the formal line of authority, organisation should have a chain of authority, किस तरीके से काम करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से ऑर्गेनाइजेशन में कम्युनिकेट होता है। This is a dual principle of scalar chain. Next principle, जैसे घर में मम्मी को, मम्मी हर चीज एकदम सिस्टमैटिकली रखती है ना, हर चीज किचन में जाओ, मसाले, लाल मिर्च, हरी मिर्च, हल्दी, नमक, जो भी और बाकी मसाले होते हैं सारे कैसे सिस्टमैटिकली पड़े होते हैं, खाना बनाना कैसे फटफट फटफट हो जाता है, क्योंकि उनको पता है। आज आप स्कूल के लिए लेट हो रहे होते हो, मम्मी को बोलते हो मम्मी मेरा सॉक्स का है, टाई का है, मम्मी आती फटाक से ढूंढ के देती है, उनको पता होता है।
इस जिंदगी में एक चीज तो पता है, अगर चीजें सही जगह पे रखते हैं ना तो हमारा टाइम बचता है। अभी आप कोई वीडियो देख रहे हैं, वीडियो देखते वक्त आपको अगर नोटबुक में कुछ लिखने की जरूरत पड़ी, अगर नोटबुक आपके आसपास सही जगह पे तो आप फटाफट लिख सकोगे, लेकिन अगर नोटबुक आपके पास नहीं, आपको पता ही नहीं नोटबुक का है, तो आप एक वीडियो पॉज करोगे, आप जाके नोटबुक ढूंढोगे, <clears throat> नोटबुक बैग पे नहीं मिल रही, आप अलमारी में जाके चेक करोगे वहाँ नहीं मिल रही, बोले बाद में पता चला यार नोटबुक तो सोफे पे पड़ी थी या नोटबुक तो टीवी के पास पड़ी थी। अगर चीज़ें सिस्टमैटिकली सही जगह पे पड़ी रहती है ना तो कभी भी ढूँढने में दिक्कत नहीं आती। एक, एक ऐस, एक चीज़ हमारे साथ रियल लाइफ में होती है with the key of the, with the key of the you know key of the vehicle. Vehicle की की अगर आप सिस्टमैटिकली हमेशा दरवाजे के पास में, जब एंट्री एग्जिट में आप वो जो होता है ना की जहाँ पे चाबियाँ टांगते अगर वहीं सिस्टमैटिक रखो तो कभी ढूँढने में दिक्कत ना आए। बट हम तो कहीं भी रख देते हैं, मेरे से इनफैक्ट मैं भी कहीं भी रख देता हूँ, तो इससे दिक्कत आती है। तो प्रिंसिपल ऑफ ऑर्डर कहीं ना कहीं यही चीज़ बताता है। जैसे एक लाइब्रेरी में नहीं होता, सारी चीज़ें एकदम सिस्टमैटिकली होती है, टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ, ट्वेल्थ में भी commerce साइंस, इलेवेंथ में भी commerce साइंस, फिर commerce में भी accounts, eco, B S T, English, maths. तो सिस्टमैटिकली अगर हर एक चीज़ हर एक जगह पे है तो हमें उसे ढूँढने में कोई भी दिक्कत आएगी क्या? हर एक पर्सन का, हर एक प्लेस का अगर प्रॉपर प्लेस है, प्रॉपर जगह है, तो उसको ढूँढने में कोई दिक्कत आएगी? कोई दिक्कत नहीं आएगी। हम एकदम अप्रोप्रिएटली ढूंढ पाएँगे, सही तरीके से कर पाएँगे। There should be a proper place. हर एक चीज की प्रॉपर प्लेस होनी चाहिए कि नहीं? हर एक चीज की प्रॉपर जगह होनी चाहिए कि नहीं? क्या हमें उसे ढूँढने में दिक्कत होना चाहिए? बिल्कुल नहीं। एक ऑर्गेनाइजेशन में आज एक रेस्टोरेंट वाला हर बार अपनी जगह फिक्स क्यों रखता है? ताकि कस्टमर को ढूँढने में दिक्कत नहीं आए। अरे भटकता रहेगा तो कैसे चलेगा? इनफैक्ट जो अगर एक मोमोज वाली आंटी वो स्टॉल भी लगाती होगी ना, हर रोज एक जगह पे लगाती है, ताकि उसके कस्टमर्स को वो स्टॉल ढूँढने में कभी दिक्कत ना आए, उन्हें वो स्टॉल एकदम इजीली सही तरीके से मिल जाए ताकि उनका काम हो सके। तो यही है प्रिंसिपल ऑफ ऑर्डर कि इंसान हो, मटेरियल हो, रॉ मटेरियल हो, स्क्रू हो, कुछ भी हो, हर एक चीज की प्रॉपर जगह होनी चाहिए, उन्हें ढूँढने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, कोई हिंड्रेंस नहीं होनी चाहिए, कोई रुकावट नहीं होनी चाहिए। आप एक मशीन में, आप अगर आपके ऑफिस में आपको पता है कि कहाँ स्क्रू ड्राइवर है, कहाँ पेपर है, क्या पेंसिल है, तो अगर सिस्टमैटिकली सारी चीज़ें पड़ा है तो हमें उन्हें ढूँढने में दिक्कत नहीं आती है और इससे हमारी प्रोडक्टिविटी और इससे हमारी एफिशिएंसी बढ़ती है। तो ये प्रिंसिपल ऑफ ऑर्डर बोलता है proper place for everything. Next principle, ये तो बहुत ही सिंपल है भाई, हमें हमारे एम्प्लॉयज को किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं करना, मेल फीमेल, जातिवाद, लैंग्वेज, रीजन, किसी भी प्रकार का, सब एक है यार। एक पेरेंट्स के लिए जब अगर दो बच्चे हो, तीन बच्चे हो, जितने भी बच्चे हो, सब एक समान होते हैं, वैसे ही एक मैनेजर को अपने सारे एम्प्लॉयज को एक जैसे ट्रीट करना है, भले उसका वो जीजा हो या उसके मामा का बच्चा हो या खुद हो या एम्प्लॉय हो, पड़ोसी हो, दुश्मन हो, कुछ भी हो, उसको अपने सारे एम्प्लॉयज को एक जैसा ट्रीट करना है कि नहीं। This is called as principle of equity. हर एक एम्प्लॉय को फेयरली ट्रीट करो, जस्टिस रखो, कोई गलती करे सजा। अब आप दो एम्प्लॉय है, दोनों ऑफिस लेट आते हैं, एक को आपने निकाल दिया ऑफिस से, दूसरों को ठीक है यार तू रह, नहीं चलेगा। सजा मिलेगी तो दोनों को बराबर की मिलनी चाहिए। ये होता है प्रिंसिपल ऑफ इक्विटी। अगर कोई भी एम्प्लॉयज गड़बड़ कर रहे हैं या गलत तरीके से काम कर रहे हैं तो हमें सजा दोनों एम्प्लॉयज को बराबर तरीके से देना है। ये हमने कहां पढ़ा है? ये हमने पढ़ा है प्रिंसिपल ऑफ इक्विटी में। क्लियर? तो प्रिंसिपल ऑफ इक्विटी क्या बोलता है? हमें हमारे सारे एम्प्लॉयज को एक समान एक जैसे ट्रीट करना है। नेक्स्ट है स्टेबिलिटी ऑफ पर्सनल। गाइस आपके कंपनी में चार एम्प्लॉयज थे, ए बी सी डी। आपने अ-, अ-, एक साल हुए बोला अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो नो, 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 सी और डी भागो यहां से, निकाल दिया। फिर ई और एफ को लेकर आए, फिर से गेम खेले टू टू टू, अब बी और ई निकल गए। फिर तीसरे साल बोले ये तो तू तो चली जा, दो साल हो गए निकल ले। फिर एफ और जी, फिर बोले यार ये क्या कंपनी है, यहाँ पे तो हर साल एम्प्लॉय बदलते रहते हैं, बदलते रहते हैं, बदलते रहते हैं। अगर ऐसे कंटिन्यूसली हम एम्प्लॉयज बदलते रहेंगे तो भाई एम्प्लॉयज को खुशी होगी, बोले क्या यार एक तो इतनी मेहनत करके सेलेक्ट हुए, अभी काम सीखा ही नहीं एक साल भी तो अक्कड़ बक्कड़ बोल के निकाल दिया। है, ऐसे नहीं चलेगा यार। एक ऑर्गेनाइजेशन में एम्प्लॉयज को सफिशिएंट टाइम देना चाहिए, एक ऑर्गेनाइजेशन में एम्प्लॉयज को सफिशिएंट मौका देना चाहिए। गाइस लाइफ में भी मौका मिलता है गाइस, आप ऐसे ही नहीं गलती पे, मतलब आप जब कुछ नया काम कर शुरू करते हो, ऑफिस जाना शुरू करोगे तो पापा आपको मौका देंगे, हाँ बेटा ठीक है, ऐसे नहीं नहीं तू तो जा निकल तेरे से लायक, तू इस लायक नहीं ना। आपने जिस एम्प्लॉय को सेलेक्ट किया भाई तूने इन डेप्थ रिसर्च की है, तूने उससे सवाल पूछे, आपने उससे 20 सवाल पूछे, 50 सवाल पूछे, उसके बाद जाके आपको रियलाइज है सही है, और आप उसको ऐसे निकाल दे तो नहीं। हमें हमारे एम्प्लॉयज को सफिशिएंट टाइम देना है, हमें हमारे एम्प्लॉयज को सफिशिएंट मौका देना है ताकि वो अपने टैलेंट को, वो अपने स्किल्स को अच्छे से प्रूव कर सके। हमें ऐसे ही किसी भी एम्प्लॉयज को निकाल नहीं देना कि भाई अगर आप एम्प्लॉयज बदलते जाओगे तो नए एम्प्लॉयज को पहले लेकर आओ, फिर उनको काम सिखाओ, फिर निकाल दे, तो नहीं। तो एम्प्लॉयज को एक सफिशिएंट मौका देना चाहिए, एक सही मौका देना चाहिए ताकि वो खुद की एफिशिएंसी को दिखा, प्रूव कर सके। एक बार आपने उसको सेलेक्ट कर लिया तो उसको मिनिमम कुछ समय तक तो आपको ऑफिस में रखना ही है। ऐसे ही नहीं कि 10 दिन 15 दिन में निकाल रहे हो, आपको उसको मिनिमम कुछ ड्यूरेशन के लिए, मिनिमम कुछ टाइम के लिए ऑफिस में रखना है। That is your stability of personnel. Clear? Stability of personnel clear. Employees को सफिशिएंट समय के लिए, सफिशिएंट टाइम के लिए हमें हमारे ऑर्गेनाइजेशन में रखना चाहिए।
नेक्स्ट है प्रिंसिपल ऑफ इनिशिएटिव। भाई आपके एम्प्लॉयज अगर कोई नया आइडियाज या आपके एम्प्लॉयज कोई नया सजेशन लेकर आ रहे हैं जिससे आपका काम सुधर रहा है, आपका काम बेटर हो रहा है, हमें उन सजेशंस, उन आइडियाज को कंसिडर करना चाहिए कि नहीं? ये प्रिंसिपल ऑफ इनिशिएटिव ही क्या बोलते हैं, अगर आपके एम्प्लॉयज ने कुछ बढ़िया काम किया है, सही काम किया है, तो उसको कंसिडर करो। उसको आइडिया बोले नहीं नहीं निकल यहाँ से, तेरे आइडियाज नहीं, नहीं नहीं भाई, अगर तुम्हारा एम्प्लॉयज कोई नए आइडियाज दे रहा है, अगर तुम्हारा एम्प्लॉयज कोई नया सजेशन दे रहा है, तो हमें एक चीज तो है कि उस आइडिया, उस सजेशन को कंसिडर करना चाहिए, हमें उस आइडिया, उस सजेशन को वैल्यू करनी चाहिए। तो that's the principle of initiative कि अगर आपके एम्प्लॉयज को आइडिया सजेशन दे रहे हैं, we need to consider it. और लास्ट है गाइस, एस्पिरिट द कॉप, हम सब एक है, अकेले काम करके कुछ नहीं हो सकता, सारे एम्प्लॉयज को मिलके एक साथ इकट्ठे काम करना है, क्योंकि जब सारे एम्प्लॉयज मिलके इकट्ठे काम करेंगे तभी हम, तभी हम ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स को अचीव कर पाएंगे। That's the esprit de corps कि आई नहीं वी मैटर करता है, अकेला नहीं टीम मैटर करती है, क्योंकि जब एक साथ सब काम करते हैं तभी हम ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स को अचीव कर पाते हैं। इसी के साथ henry fayol के हमारे प्रिंसिपल्स खत्म होते हैं। तो गाइस फटाक से इन सबको आप पढ़ लीजिएगा, दो पार्ट में है, फटाक हमने खत्म कर लिया, छोटे-छोटे वीडियोस है आपके गाइस 30 मिनट्स लगेंगे और आपके 14 प्रिंसिपल्स हो जाएंगे। जरूर से देखना, कुछ भी कमेंट डाउट हो तो कमेंट में डाल सकते हो, फीडबैक हो तो भी कमेंट में ले सकते हो। आज के लिए इतना ही, टाटा बाय बाय गाइस।